Hello friends, welcome to my channel आज हम देखेंगे किसी भी image फाइल को without any application हम किस ज़रे से PDF में convert कर सकते हैं इसके लिए हम use में लेने वाले हैं Google Drive तो सबसे पहले आपको अपना Google Drive open करना है open करने के बाद आपको उस image फाइल को यहाँ पे upload करना है जिसको आप PDF में convert करना चाते हैं तो इसके लिए हम plus button पे tap करेंगे और यहाँ पे upload पे tap करेंगे और हमारे mobile में रखी वी कोई एक image यहाँ से select करेंगे और उसको हम drive पे upload करेंगे तो यहाँ से हमने एक image को select किया और इसको upload कर देंगे अब upload करने के लिए यहाँ पे हम इसको resume करेंगे और हमारा जो image है वो resume हो रहा है uploading के लिए और यहाँ पे upload हो रहा है upload होने के बाद image को open करके देखें तो कुछ इस तरह से दिखती है अब इस image को PDF में convert करने के लिए जो three dots हैं इन three dots पे tap करेंगे three dots पे tap करने पे आपके पास जो options हैं वो कुछ इस तरह से होंगे अब आपको scroll down करना है और print option पे tap करना है यहाँ पे आपको जो PDF का size है उसको change करना है हम यहाँ पे A4 size में convert करेंगे और जो layout है इसको आपको portrait form में convert करना है तो हमारी PDF कुछ इस तरह से दिखेगी अब इस image को PDF में convert करने के लिए green button को tap कर दीजिए और यहाँ पे आपके पास rename का option होगा तो यहाँ से आप इसको rename कर दीजिए तो यहाँ पे हम नाम देंगे इसको demo.pdf और इस नाम के साथ इसको हम save कर देंगे तो यहाँ पे हम इसको save कर चुके हैं तो चले देखते हैं तो इसके लिए हम file manager को open करेंगे तो यहाँ पे जैसे ही file manager open किया तो demo.pdf file जो है वो यहाँ पे appear हो चुकी है चले इसको open करके देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी image file जो है वो PDF में convert हो चुकी है Hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो useful लगे तो हमारे वीडियो को like करें, comment करें, share करें और हमारे चैनल को subscribe करना न भूलें Thank you for watching this video